break statement ये क्या करता है कि जब कई बार हम जब प्रोग्राम लिखते हैं तो कुछ ऐसी हमें लॉजिकल मिस्टेक्स कर जाते हैं जिसके चलते क्या होता है हमारा प्रोग्राम इनफाइनाइट चलने लगता है, यानी कि उसमें कंडीशन हमारी हमेशा ट्रू रहती है और वो प्रोग्राम आपका चलता जाएगा चलता जाएगा, कभी एंड ही नहीं होगा। तो उस केस में आप प्रोग्राम को क्लोज कर सकते हो, या तो डायरेक्ट विंडो क्लोज करना पड़ेगा या फिर कंट्रोल सी के थ्रू भी क्लोज कर सकते हो। तो एक तो हमारी मिस्टेक्स होती हैं कई बार, कई बार हम चाहते हैं, हमारी वो रिक्वायरमेंट होती है कि हम हमेशा उसे इनफाइनाइट लूप चलाएं। अब आप सोचोगे कि ऐसा कब होता है, तो धीरे धीरे आप जब प्रोग्राम करने लगोगे, इवन कि हम भी देखेंगे ऐसा प्रोग्राम करेंगे जिसमें हमें इनफाइनाइट लूप की ज़रूरत पड़ेगी, तो उस केस में break की भी ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि उस कभी-कभी क्या होता है कि हम चाहते हैं कि ये हमारा इनफाइनाइट लूप चले, लेकिन एक ऐसा कंडीशन मीट कर जाए, जैसे वो मीट करे कंडीशन हमारा जो कंट्रोल है वहाँ से बाहर आ जाए, तो उस केस में हम break statement यूज़ करते हैं। break statement, स्टेटमेंट क्या करता है, सिंपली लूप से जो है बाहर आ जाता है। और ध्यान रहे ये एक ही लूप के बाहर आता है, मतलब पूरा अगर आपको इनर लूप है, लूप के अंदर लूप, लूप के अंदर लूप, तो उसके अंदर सारा से बाहर नहीं आएगा, बस एक लूप से बाहर आता है। अगर पूरे से बाहर आना है तो एक हम पहले देख चुके गो टू, या फिर अगर पूरे प्रोग्राम को क्लोज करना है तो उसके लिए हम एग्जिट यूज़ कर सकते हैं। फिर भी तो एक तो है यहाँ पे क्या इनिशियलाइजेशन, इनिशियलाइजेशन ब्लॉक हो, स्टेटमेंट हो गया। यहाँ पे अब क्या है कि कंडीशन चेक होगी, क्यों? क्योंकि इनिशियलाइजेशन हो गया, जैसे हम फॉर लूप में देख, देखे थे, यहाँ पे कंडीशन आया, चेक किया, अगर फॉल्स हो गया डायरेक्ट बाहर, अगर ट्रू हो गया तो इनसाइड लूप, यानी कि बॉडी का जो लूप था, बॉडी वाला इनर वाला पार्ट उसके अंदर आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे इनसाइड लूप है तो इसके अंदर आ जाएगा इनसाइड बॉडी लूप। अगर यहाँ पे उसके बाद हाँ अंदर आ गया, अब अंदर आने के बाद यहाँ पे क्या है कि एक जगह break statement मिल रहा है, यानी कि break, अगर कोई कंडीशन यहाँ पे कंडीशन है और अगर कंडीशन मीट कर रही है तो break हो जाए ट्रू, अगर वो कंडीशन मैच हो जाए तो यहाँ हमारा डायरेक्ट आउट ऑफ लूप, अगर वो कंडीशन मैच नहीं होती तो रेस्ट ऑफ द स्टेटमेंट जो होगा एग्जीक्यूट होगा, उसका अप एक्सप्रेशन अपडेट होगा और फिर अपडेट होने के बाद फिर दोबारा से जाके कंडीशन चेक होगी। मेरे ख्याल से क्लियर है, अगर क्लियर नहीं है तो दोबारा वीडियो को आप री प्ले करके देख सकते हो, क्योंकि अगर मैं दोबारा समझाऊंगा तो फिर टाइम बर्बाद होगा आपका भी मेरा भी। यहाँ पे क्या है कि अब एक एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे मैंने लिया, ये क्या प्रिंट करेगा, I two less than I, हाँ यहाँ पे क्या है कि टू का हम टू से स्टार्ट करके प्रिंट कर रहे हैं हंड्रेड तक, टू फोर, मतलब हाँ इवन नंबर प्रिंट कर रहा हूँ। और यहाँ पे हम देखते हैं, और यहाँ पे क्या है कि i plus equal to two, यानी कि टू का इंक्रीमेंट करेगा। यहीं पे अगर आई प्लस प्लस रहे तो वन का इंक्रीमेंट करेगा। If I is equal to fifty तो break, यानी कि टू होगा तो यहाँ पे कंडीशन आई टू है, नहीं है, तो यहाँ पे ये जब, हाँ एक और बात ध्यान में रखनी है कि कभी भी आप कोई भी स्टेटमेंट लिखो, ध्यान रहे कि अगर कुछ भी हो, कंडीशन हो, फॉर हो, इसके बाद हमेशा पैरेंथेसिस यूज किया करो हमेशा, क्योंकि कई बार अभी हमेशा इसलिए जब आप मतलब पूरा अच्छे से प्रो बन जाओगे अगर प्रोग्रामिंग में, फिर तो कोई ज़रूरत नहीं रहेगी, आप अवॉइड भी कर सकते हो, अपने ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर शुरू शुरू में अगर हम इस ये अवॉइड करने लगे तो थोड़ी सी दिक्कतें हो सकती हैं। तो अगर हम अवॉइड करते हैं, अगर पैरेंथेसिस नहीं देना चाहते हो, तो वो जो है कंडीशन या लूप एक ही लाइन जो फर्स्ट उसका लाइन होता है उसी पे अप्लीकेबल होता है। तो कई बार अगर हमारे पास एक ही लाइन है उस लूप के लिए, उस कंडीशन के लिए, तो हम अवॉइड कर सकते हैं, ओमिट कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। लेकिन अगर हमारे पास एक से ज़्यादा अगर स्टेटमेंट्स हैं किसी भी कंडीशन के लिए, लूप के लिए, तो वहाँ पे मैंडेटरी है, वहाँ पे लिखना ज़रूरी ही है। अब यहाँ पे क्या है, यही if I is equal to is equal to fifty, तो यहाँ पे मैंने पैरेंथेसिस जो है नहीं दिया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक ही लाइन है। अगर यहाँ पे बहुत सारे स्टेटमेंट्स होते तो हमें लिखने पड़ती। अब यहाँ पे क्या है कि प्रिंट एफ परसेंट, अगर ये कंडीशन मैच नहीं होगी प्रिंट आएगा आई टू कर देगा, फिर आई फोर हुआ, आई आई ये कंडीशन चेक होगा नहीं, फॉल्स है, फिर फोर प्रिंट होगा। इसी की तरह करते करते फोर्टी एट हुआ, प्रिंट हुआ फोर्टी एट। अब फोर्टी एट के बाद क्या हुआ, टू हुआ, प्लस टू, तो fifty, fifty is less than yes true, इसके अंदर आएगा। अब कंडीशन चेक करेगा, इफ आई यानी fifty is equal to equal to fifty, अगर कंडीशन ट्रू तो break, तो यानी कि यहाँ से डायरेक्ट हमारा जो है आउट ऑफ लूप हो जाएगा और ये प्रिंट नहीं करेगा हंड्रेड तक, फिफ्टी के बाद ही हमारा प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। तो इस केस में हम break यूज़ करते हैं। बस सिंटैक्स जानना है कि कैसे वर्क करता है, ये नहीं कि अगर ऐसा है तो हमने हंड्रेड तक क्यों प्रिंट करा रहे हैं, फिफ्टी तक ही कराते हैं। ये बस समझाने के लिए है कि ये कब किस सिनेरियो में यूज हो सकता है, ताकि जब ऐसी रिक्वायरमेंट आए, और आएगी ही जब लंबे लंबे मतलब जो हमारे प्रोग्राम करने हो तो आएगी, तो उस केस में हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो बस अभी हमारा सिंटेक्स आपको जानना है, ये कैसे वर्क करता है ये जानना है, ये नहीं कि मैं किस प्रोग्राम पे यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि जाहिर है इस सब प्रोग्राम के लिए ऐसा ये यूज़ ही नहीं करना है। आई होप कि ये क्लियर हो गया हो break. नेक्स्ट देखते हैं कंटिन्यूअस स्टेटमेंट।